नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अहोई अष्टमी पर गुड़ से करने वाला एक ऐसा साधारण सा उपयोग बताएंगे जिसे करते ही आपके जीवन में चार चांद लग जाएंगे, खुशियों की बौछार होने लगेगी। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अहोई अष्टमी का व्रत कार्तिक कार्तिक कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को रखा जाता है। ऐसे में इस दिन अहोई माता यानी कि माता पार्वती की पूजा की जाती है। साथ ही इस दिन महिलाएं व्रत रखकर अपने संतान की रक्षा और संतान की दीर्घायु के लिए प्रार्थना करती हैं। कहा जाता है कि जिन लोगों को संतान नहीं हो पा रही है उनके लिए ये व्रत विशेष होता है और जिनकी संतान दीर्घायु नहीं होती है या गर्भ में ही नष्ट हो जाती है उनके लिए भी यह व्रत बहुत ज्यादा ही शुभकारी होता है। इसी के साथ आपको बता दें कि इस बार अहोई अष्टमी पर बेहद ही शुभ संयोग बन रहे हैं, जिसके कारण व्रत रखने वाली महिलाओं को इसका फल और भी ज्यादा होकर मिलेगा। कहते हैं अगर संतान की शिक्षा, करियर, रोजगार में बाधा आ रही है तो अहोई अष्टमी को अहोई माता यानी कि माता पार्वती के पूजन के दौरान दूध और भात को अर्पित करना चाहिए। साथ ही कुछ लाल रंग के सुगंधित पुष्प भी अर्पित करने चाहिए और एक लाल पुष्प को हाथ में उठाकर संतान के करियर और शिक्षा की प्रार्थना अहोई माता यानी कि माता पार्वती से अवश्य करनी चाहिए और संतान को अपने हाथों से दूध भात खिलाना चाहिए। इसके बाद लाल फूल अपनी संतान के हाथों में देकर फूल को सुरक्षित रखने के लिए कहना चाहिए। वहीं अगर संतान के वैवाहिक या पारिवारिक जीवन में कोई बाधा आ रही है तो अहोई माता को गुड़ का भोग अवश्य लगाना चाहिए। इसके लिए आप अहोई माता के सामने एक कटोरी में थोड़ा सा गुड़ रख करके उन्हें भोग लगाएं। उसके बाद अहोई माता की विधि विधान से पूजा अर्चना हो जाए। इसके बाद आप गुड़ को उठा करके अपने बच्चों में प्रसाद के स्वरूप वितरण अवश्य करना चाहिए। यदि आप शाम के समय गुड़ का भोग लगाते हैं तो अगले दिन आप इसे वितरण करें। इस उपाय से न सिर्फ बच्चों के पारिवारिक जीवन में खुशियां आती हैं, बल्कि करियर और शिक्षा के क्षेत्र में भी संतान दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करने लगते हैं। साथ ही बच्चों के जीवन में यानी कि संतान के जीवन में सदैव धन की जो कमी थी वह पूर्ण हो जाती है। कभी भी उन्हें सुख समृद्धि और भौतिक सुखों की कभी भी कमी नहीं होती है। हर प्रकार के कीर्तिमान से स्थापित होकर हर प्रकार के सुख वैभव का आनंद लेते हैं परिवार के सभी बच्चे। अहोई अष्टमी के दिन अहोई माता को चांदी की चेन अर्पित अवश्य करनी चाहिए और मां पार्वती के लिए ओम ह्रीम उमाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप अवश्य करना चाहिए। इसके बाद अपनी संतान को गुड़ खिला करके अपने हाथों से उसे गले में चैन अवश्य ही पहना दें। इसके बाद उनके सर पर हाथ रखकर आशीर्वाद देना चाहिए। अब दोस्तों, अगर आपके संतान को भी संतान नहीं हो पा रही है तो अहोई माता और शिवजी को दूध भात का भोग लगाने के साथ ही चांदी की नौ मोतियां लेकर लाल धागे में पिरो करके माला पहना दें और अहोई माता को माला अर्पित करने के बाद अपने संतान को संतान प्राप्ति के लिए प्रार्थना अवश्य करें। वहीं पूजा के बाद अपनी संतान और उनके जीवन साथी को दूध भात अवश्य खिलाना चाहिए। वहीं अगर बेटे को संतान नहीं हो रही है तो बहू को, और बेटे को संतान नहीं हो पा रही है तो बेटी को माला धारण करनी चाहिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतनी ही जानकारी देनी थी। आज की वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए कमेंट बॉक्स में लिखते रहें, जय माता दी।